बेशक बोर्ड एक्जामिनेशन में सुन्दर व साफ लिखावट के लिए कोई एक्स्ट्रा मार्क्स ना दिये जाती हूं लेकिन आपकी लिखावट आपके प्रदर्शन व कॉन्फिडेंस को दर्शाती है जिसका आपकी आंसर शीट चेक करने वाले एक्जामिनर पे खास प्रभाव पड़ता है जिसका फायदा आपको अपने रिजार्ट में मिल सकता है यहां हम आपको कुछ ऐसे कारण बताएंगे जिनको जानकर आपको बोर्ट एक्जाम में सुन्दर लिखावट का महत्व सपष्ट हो जाएगा पहला सुन्दर हैंड राइटिंग में लिखे उत्तर आपको सामानने से अधिक अंक लाने में कर सकते हैं मदद शीट मौजूद होते हैं जिसके चलते हैं वे हर शीट के हर पेज पर लिखे हुए उत्तर की हर लाइन तो ध्यान लगा कर नहीं पढ़ेंगे वे आपके आंसर शीट पर एक तीवर नजर दोडाते हैं और जैसे ही उने कोई उचित उत्तर मिलता है उसके लिए अंक देते हैं ऐसा भी हो सकता है कि आपने कोई उत्तर लिखा तो सही होगा लेकिन आपकी लिखावट ऐसी है कि एक्जामनल को से पढ़ने और समझने में काफी मेहनत करनी पढ़ रही है तो ऐसे में आपके अंक कटना तो जाहिर नहीं दूसरी और सुन्दर हांड राइटिंग में लिखा हुआ सही उत्तर आपको बेशक पूरे अंक दिलाने में मदद कर सकता है दूसरा सुन्दर हांड राइटिंग आपकी गलतिया चुपाने में कर सकती है मदद अगर आपने परीक्षा में सुन्दर और स्पष्ट राइटिंग में लिखते हुए पहले 10 प्रशनों के उत्तर बिल्कुल सही लिखे हैं और 11 प्रशन का उत्तर पूरी तरह सही नहीं है तो आपकी सुन्दर प्रेजेंटेशन की बजह से एक्जामिनर आपको पहले 10 उत्तरो के लिए तो पूरे मांग्स देगा ही बलकि हो सकता है प्रभावत होकर वे 11 उत्तर के लिए आपको पूरे अंग ही दे तीसरा आंसर शीट में सुन्दर वस्पष्ट लिखित और अच्छी प्रेजेंटेशन से जलकता है आपका कॉन्फिडेंस अक्सर स्टूडेंस के लिखने के तरीके से ही उनके moral strength और self confidence का अंदाजर लगाया जाता है examiner भी अपने experience के चलते आपके लिखने और presentation के तरीके से आपकी performance को जाच लेते हैं जो students not clear और खराब writing में उत्तर लिखते हैं वे या तो सही उत्तर नहीं जानते या nervousness की वज़ह से सही उत्तर नहीं लिख पाते हैं ऐसे में examiner कोई key point ना मिलने की वज़ह से अंक कात लेते हैं वहीं दूसरी ओर सुंदर वसपष्ट उत्तर लिखने वाले विध्यार्थी को examiner की इसी mindset का फायदा होता है और उसे सामारने से ज्यादा अंक मिल जाते हैं तो students देखा आपने किस प्रकार बोर परीक्षा में साफ पसपष्ट उत्तर लिखने से आपको एक्स्ट्र आडबांटेज मिलता है और साथ ही कुछ marks कमाने का भी मौका मिल जाता है अब हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताएंगे जिनकी मदद से आप अपनी handwriting को सुधार सकते है पहला लिखना अपना शौक बना ले दूसरा लिखते समय अक्षिरों की आकार का रखे खास ध्यान तीसरा लिखते समय पेन पर ज्यादा दबाव ना डाले चौथा लिखावट में जल्दबाजी ना करें पाचवा अच्छे पैन या पैंसिल का इस्तमाल करें तो इस बार बोर्ट परीक्षा के लिए तयारी करते समय सुन्दर लिखावट वा अच्छी presentation को भी अपने लिए target मान कर चलें कहीं ऐसा ना हो कि परीक्षा में सब कुछ सही लिखने के बावजूद भी खराब या असपश्ट लिखावट की बज़ा से आपको पूरे अंक ना मिल पाए उमीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और आन ने ऐसी वीडियो देखने के लिए विजिट करें जागरजोष.com तिल दे नेक्स ताइब, इस गुट पाई